अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर दीजिए।
जय जगन्नाथ, मैं हूं विमल। आज हम हिंदू धर्म के कुछ रहस्य के बारे में चर्चा करेंगे। क्या आप जानते हैं पूरे भारत में सिर्फ एक ही जगह पे brahma जी का एकमात्र मंदिर है? चलिए हम चर्चा करते हैं इस रहस्य के बारे में। हिंदू धर्म में देवी देवताओं के बहुत प्रसिद्ध मंदिर और तीर्थ स्थल हैं। सभी देवी देवताओं के हर प्रमुख स्थानों पर मंदिर बने हुए हैं। हिंदू धर्म में वैसे तो तीन प्रधान देवता हैं जो कि है brahma, विष्णु और महेश। तीनों देवता अपनी अपनी संरचना के आधार पर जाने जाते हैं। वहाँ brahma जी इस संसार का रचनाकार हैं, विष्णु पालनहार हैं और महेश संहारक हैं। लेकिन हमारे देश में जहाँ विष्णु और महेश यानी भोलेनाथ जी का अनेक मंदिर है, लेकिन brahma जी का पूरे भारत में सिर्फ एक ही मंदिर है। यह बात हर व्यक्ति को सोचने पर मजबूर कर देता है कि आखिर क्यों brahma जी का सिर्फ एक मंदिर है, जो कि राजस्थान के puskar में स्थित है। पुराणों के अनुसार खुद की पत्नी savitri के श्राप के चलते brahma जी का पूरे भारत में एकमात्र मंदिर है। आखिर क्यों दिया savitri ने अपने पति brahma को ऐसा श्राप? इसका वर्णन पद्म पुराण में मिलता है। आइए जानते हैं। हिंदू धर्म ग्रंथ पद्म पुराण के अनुसार एक समय धरती पर वज्रराज नामक राक्षस ने उत्पात मचा रखा था। उसके बढ़ते अत्याचारों से तंग आकर brahma जी ने उसका वध किया, लेकिन वध करते वक्त उनके हाथों से तीन जगह पर कमल का पुष्प गिरा। इन तीनों जगह पर तीन झीलें बनी। इसी घटना के बाद इस स्थान का नाम puskar पड़ा। इस घटना के बाद brahma ने संसार का भलाई के लिए यहाँ एक यज्ञ करने का फैसला किया। brahma जी यज्ञ करने के लिए puskar पहुँचे, लेकिन किसी कारणवश savitri जी वहाँ समय पर पहुँच नहीं पाई। यज्ञ को पूर्ण करने के लिए उनके साथ उनकी पत्नी का होना जरूरी था, लेकिन savitri जी के ना पहुंचने की वजह से उन्होंने गुर्जर समुदाय की एक कन्या गायत्री से विवाह कर इस यज्ञ का शुरू कर दिया। लेकिन जब savitri जी वहां पहुंची और brahma जी के बगल में दूसरी कन्या को देखा तो वो क्रोधित हो गई और उन्होंने क्रोध में आकर brahma जी को श्राप दे दिया। देवता होने के बावजूद उनकी पूजा कभी नहीं की जाएगी। भगवान विष्णु ने भी इस काम में brahma जी का मदद किया था, इसलिए देवी सरस्वती ने विष्णु जी को भी श्राप दिया था कि उन्हें पत्नी से विरह का कष्ट सहन करना पड़ेगा। इसी कारण भगवान विष्णु के मानव अवतार श्री राम को चौदह साल के वनवास के दौरान अपनी पत्नी से अलग रहना पड़ा था। savitri जी को क्रोधित हुए देखकर सभी देवताओं ने उनसे श्राप वापस लेने के लिए विनती की, लेकिन दिया हुआ श्राप वापस नहीं लिया जाता। इसीलिए savitri ने कहा कि इस धरती पर सिर्फ puskar में आपकी पूजा होगी।
कोई भी दूसरा आपका मंदिर बनाएगा तो उसका विनाश हो जाएगा। तभी से पूरा भारत में brahma जी का एक puskar के अलावा कोई मंदिर नहीं है। लेकिन brahma जी का ये मंदिर कब और कहाँ हुआ और किसने किया उसका उल्लेख कहाँ पे भी नहीं है। ऐसा कहते हैं कि आज से तकरीबन 1200 साल पहले अरुण वंश के एक शासक को एक स्वप्न आया था कि इस जगह पर एक मंदिर है जिसको सही रख-रखाव की ज़रूरत है। तब राजा ने इस मंदिर के पुराने ढांचे को दोबारा जीवित किया। मंदिर के पीछे एक पहाड़ी पर savitri का भी मंदिर स्थित है। सैकड़ों सीढ़ियों को पार करना पड़ता है। पुराणों के अनुसार brahma जी ने puskar में कार्तिक पूर्णिमा के दिन यज्ञ किया था, इसलिए हर साल कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर puskar में एक मेला लगता है।
मेला के दौरान मंदिर में हजारों की संख्या में भीड़ लगा रहता है। तो ये था हमारा वीडियो। धन्यवाद।